So hello and welcome guys, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप age calculator application Sketchware Pro या SketchWare Studio में कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखें। इस वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी बताने वाला हूं। अगर आप एक बिगनर भी हैं तो आप क्रिएट कर सकेंगे ईजिली गाइस, यहाँ पे कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगा। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको स्केचवेयर चलाना नहीं आता, स्केचवेयर प्रो यूज़ करना नहीं आता और SketchWare Studio भी यूज़ करना नहीं आता, कोई भी आपको डेवलपमेंट नहीं आता, कोई भी आप यहाँ पे क्रिएट करना, कोडिंग करना नहीं आता, तो आप इजीली फिर भी इस वीडियो को देख के आप क्रिएट कर पाएंगे गाइस। जी हाँ गाइस, अगर आप क्रिएट करना चाहें तो क्रिएट कर सकते हैं। इस तरह से आप एप्लीकेशन को क्रिएट करके और प्ले स्टोर पे भी पब्लिश कर सकते हैं गाइस। तो अगर मैं आपको यहाँ पे age calculator application play store पे दिखाऊं गाइस, तो चलिए मैं आपको प्ले स्टोर पे ले चलता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ गाइस। यहाँ पे तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम यहाँ पे Age Calculator यहाँ पे अगर सर्च करते हैं प्ले स्टोर में जाके तो देख सकते हैं बहुत सारे आपको Age Calculator एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं कोई सा भी एक ओपन करके आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि Age Calculator यहाँ पे ये वाली देख सकते हैं कि यहाँ पे वन मिलियन प्लस यहाँ पे डाउनलोड्स आपको देखने को मिल रहा है गाइस यहाँ पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा डाउनलोड्स है, जो कि यहाँ पे एज ही कैलकुलेट करता है, सिंपल सा गाइस यहाँ पे। तो इस तरह से अगर आप क्रिएट करके प्ले स्टोर पे भी पब्लिश करते हैं अपने एप्लीकेशन को, तो यहाँ पे आपको जो है मिलियंस ऑफ डाउनलोड्स आपको देखने को मिलेगा और यूजर्स भी आपको देखने को मिलेगा गाइस, क्योंकि यहाँ पे Age Calculator बहुत सारे जो सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे यूजर जो हैं वो यूज करते हैं गाइस यहाँ पे अपने एज को कैलकुलेट करने के लिए। तो चलिए इसे क्रिएट कैसे करते हैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, तो कोई भी यहां पे वीडियोस को कहीं भी मिस ना करें और कहीं भी स्किप ना करें गाइस। तो चलिए, जैसे कि आपको पता है कि मैं जितने भी कोड्स देता हूं, ब्लॉग्स देता हूं, मैं टेलीग्राम चैनल में देता हूं, तो चलिए मैं ले चलता हूं गाइस। यहां पे पूरी जानकारी देने वाला हूं, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें गाइस। तो गाइस यहाँ पे ये मेरा टेलीग्राम चैनल है गाइस। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे देख सकते हैं कि थ्री के प्लस यहाँ पे मेरे जो मेंबर्स हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा गाइस इस टेलीग्राम चैनल में। आप टेलीग्राम अगर यूज़ नहीं करते तो सिंपल सा है, टेलीग्राम को इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पे अपना नंबर डाल के लॉगिन साइनअप कर लीजिए और साइनअप करने के बाद सर्च में आपको सर्च करना है सिंपल सा Android Bulb चैनल, देख सकते हैं गाइस। अदरवाइज इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से भी जा सकते हैं गाइस। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि टेलीग्राम चैनल में जाने के बाद आपको सिंपल सा सर्च करना है Android Bulb चैनल। अगर आप सर्च करेंगे तो आपको आइकन इस तरह के दिख जाएगा। आपको सिंपल सा इस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आ जाना है चैनल में। चैनल में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको सर्च आपको ऑप्शन मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं बिगनर्स के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ गाइस, जिससे एप्लीकेशन बनाना नहीं आता एंड्रॉयड फ़ोन से, उसके लिए भी मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना रखा है कि कैसे आपको सर्च करना है।
तो यहाँ पे दोनों के लिए मैं बना रहा हूँ, इसलिए मैं आपको पूरी बता रहा हूँ गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि थ्री डॉट पे ऊपर में क्लिक करेंगे इस चैनल में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सर्च पे आना है और ये वाला जो मैंने शेड्यूल कर रखा है अभी गाइस, यहाँ पे ये वाला देख सकते हैं, ये वाला एस एस करके, एस एस मतलब SketchWare Studio करके यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एज कैलकुलेटर करके। तो इसे हम कॉपी कर लेते हैं और सिंपल से यहाँ पे आपको सर्च में ये पेस्ट करना होगा गाइस। ये मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो सॉरी ये keyword दे दूंगा, आप कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे सर्च करेंगे तो ये वाला आपका जो है उस टाइम सर्च में आ जाएगा ये वाला गाइस। और सर्च में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक जसन फाइल आपको देखने को मिलेगा, उसे आपको डाउनलोड कर लेना है इस तरह से। और डाउनलोड करने के बाद इसे जो है आपको सेव पे क्लिक करना है, लेना है इस तरह से। सेव पे क्लिक करेंगे तो ये टेलीग्राम जो फोल्डर है आपका उसमें सेव हो जाएगा। अदरवाइज अगर आप कोई सेव करने वाला ये फाइल एक्सप्लोरर यूज़ करते हैं तो उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अगर टैप करेंगे, मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे टैप करेंगे गाइस, यहाँ पे एक बार टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं शेयर का ऑप्शन दिख जाएगा। शेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैं ई एस फाइल एक्सप्लोरर को यूज करता हूँ, ये जो आपको प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सेव का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे सेव पे क्लिक करके मैं सेव कर लेता हूँ एक पार्टिकुलर कोई भी फोल्डर में जिसमें आपको दिखा सकूँ। वैसे तो वो वाला टेलीग्राम जो है फोल्डर में आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे और भी अगर आपका सेव होगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा मेरा जो है जसन फाइल था। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं Android Bulb करके यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, Android Bulb करके हमारा एक फोल्डर है, इसमें हम सेव करके आपको दिखाते हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला फोल्डर में हम सेव करके आपको दिखाते हैं और यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं और यह हमारा जो है जसन जो है ये ब्लॉक हमारा वो है सेव हो चुका है गाइस। अब यहाँ पे चलते हैं गाइस SketchWare Pro में या SketchWare Studio में गाइस। तो यहाँ पे SketchWare Studio में आ गया हूँ गाइस। गाइस मैं आपको बता दूं कि SketchWare Studio में जो अभी तक इस पे एक वीडियो बनाया हूँ पार्ट वन, उसमें से हंड्रेड प्लस अगर लाइक्स होते हैं तो मैं SketchWare Studio का डाउनलोड लिंक मैं दूंगा, उस पर भी वीडियो बनाऊंगा, पार्ट टू में आपको मिल जाएगा गाइस। लेकिन आप ये जो है Age Calculator आप SketchWare Pro में भी यूज़ करते हैं तो कर सकते हैं। तो SketchWare Pro का मैं वीडियो ऑलरेडी बना रखा हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो देख सकते हैं गाइस। तो आप अगर डाउनलोड नहीं किए हैं SketchWare Pro तो वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा गाइस। तो यहाँ पे SketchWare Pro या SketchWare Studio में जाएंगे तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे सिंपल सा है गाइस, अगर आप एक बिगनर है तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस प्रोजेक्ट का नेम देना है Age Calculator गाइस। चलिए हम इसका Age Calculator हम दे देते हैं।
नेम दे देते हैं गाइस। उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग्स में क्लिक करना है, एडवांस सेटिंग्स में, और यहाँ पे प्रोजेक्ट का नेम आप कुछ भी दे सकते हैं। चलिए हम इसका प्रोजेक्ट का नेम दे देते हैं Age Dot Calculator. उसके बाद यहाँ पे हम इसका प्रोजेक्ट का नेम, वो पैकेज नेम था गाइस यहाँ पे, तो हम प्रोजेक्ट का नेम दे देते हैं Age Calculator, आप कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम Create App पे क्लिक करेंगे गाइस यहाँ पे, क्योंकि आप बिगनर हैं इसलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, भले ही वीडियो लंबा हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिंपल सा आएगा इस यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा यहाँ पे आपको एक डिजाइन कर लेना है। तो चलिए लीनियर we, इसे लीनियर we कहते हैं गाइस। यहाँ पे ये वाला लीनियर we को भी मतलब वर्टिकल गाइस, तो इसे ले लेते हैं। और यहाँ लेने के बाद इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपर्टीज़ आपको बहुत सारे शो होंगे। तो यहाँ पे हम विड्थ में जाएंगे और विड्थ में हम यहाँ पे विड्थ को हम मैच पेरेंट कर देंगे गाइस। यहाँ पे मैच पेरेंट करने के बाद हम इसका जो है आप चाहें तो यहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे, हम यहाँ पे ग्रेविटी हम सिर्फ सेंटर हॉरिजॉन्टल सेट कर देंगे। और यहाँ पे एक ले लेते हैं, यहाँ पे एक लीनियर एच और एक और ले लेते हैं लीनियर एच, और एक यहाँ पे बटन ले लेते हैं गाइस। यहाँ पे बटन आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, तो बटन ले लेते हैं। यहाँ पे ड्रैग करेंगे तो आपको आ जाएगा गाइस यहाँ पे ऊपर में, यहाँ पे नीचे में भी ले सकते हैं। चलिए हम सारे ऊपर नीचे कर देते हैं इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे एडिट टेक्स्ट ले लेते हैं ऊपर में, और नीचे में भी एक एडिट टेक्स्ट ले लेते हैं इस तरह से। और यहाँ पे हम एक ले लेते हैं टेक्स्ट व्यू ऊपर में, और नीचे में भी एक टेक्स्ट व्यू ले लेते हैं। तो ये हो गया हमारा बेसिकली गाइस। तो इस बटन का नेम हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे में प्रॉपर्टीज में चेंज कर देंगे, इसका नेम हम कर देते हैं इसका date, pick date, pick date of birth, pick date of birth. Simple सा है गाइस, यहाँ पे इजीली आप क्रिएट कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे हम इस इमेज में लिख देते हैं, यहाँ पे टाइप कर देते हैं your date of birth, ठीक है गाइस। उसके बाद एडिट टेक्स्ट में आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे एडिट टेक्स्ट, तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज में आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हिंट आपको देखने को मिलेगा। हिंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेम हम दे देते हैं D O B, D O B मतलब डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद नीचे में आएंगे और नीचे में भी हिंट में क्लिक करेंगे और यहाँ पे एडिट टेक्स्ट में इसका नेम देते हैं total year, year month और ये हम कर देते हैं डे, ठीक है गाइस। और यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं टोटल, टेक्स्ट व्यू में टाइप कर देते हैं total, your total age, your total age, ठीक है गाइस। तो गाइस यहाँ पे हम कुछ भी डिजाइनिंग नहीं किए हैं, आप यहाँ पे और भी डिजाइनिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैं यहाँ पे शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ गाइस। यहाँ पे आप डिजाइनिंग करके और भी अट्रैक्टिव बना सकते हैं अगर प्ले स्टोर पे पब्लिश करना चाहें तो। उसके बाद यहाँ पे हम कुछ भी नहीं करेंगे गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये वाला है टेक्स्ट व्यू में, यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं डी ओ बी जो है हमारा वो टेक्स्ट व्यू वन है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, और नीचे में जो है हमारा जो है टेक्स्ट व्यू टू है। तो डी ओ बी मतलब डेट ऑफ बर्थ जो है हमारा टेक्स्ट व्यू वन में है और टोटल वाले जो डेट वो है एडिट टेक्स्ट वो टू में है, एडिट टेक्स्ट टू में। तो ये आपको ध्यान में रखना है गाइस। तो चलते हैं इवेंट में और यहाँ पे ऑन क्रिएट में जाने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे कि सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ऑन क्रिएट में जाने के बाद वहाँ पे भी जा सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बटन आपने जो लिया है यहाँ पे ऑन, यहाँ पे क्लिक करेंगे व्यू में, तो व्यू में हम क्या करेंगे कि व्यू में यहाँ पे बटन वन पे क्लिक होगा, यहाँ पे बटन वन आपको शो हो जाएगा जब बटन आप लेंगे तो। अगर शो नहीं होता है गाइस तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं गाइस, यहाँ पे आप यहाँ पे एक मिनट गाइस, यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अगर शो नहीं होता है आपका तो यहाँ पे आप ये कर सकते हैं कि यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे गाइस इस पे प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका सारा दिख जाएगा, तो आप बटन को सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे बटन वन पे क्लिक करेंगे और जब बटन वन में जाएंगे यहाँ पे हम, तो इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं कलेक्शन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डेवलपर टूल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पे देख सकते हैं ब्लॉक मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ब्लॉक मैनेजर में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे नेम हम दे देते हैं इसका Age Calculator, ठीक है गाइस। और यहाँ पे इस पे टाइप करेंगे यहाँ पे गाइस तो आपको कलर देखने को मिलेगा, तो कोई सा भी पिंक हम चूज कर लेते हैं यहाँ पे और सेव पे क्लिक कर देते हैं। सेव पे क्लिक करेंगे तो नीचे में आपका जो सबसे नीचे में लास्ट में आपका देख सकते हैं ये सेव हो जाएगा, इसके अंदर जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं इस पे क्लिक करेंगे फर्स्ट वाले आइकन पे और यहाँ पे देख सकते हैं इंपोर्ट का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इंपोर्ट में जाएंगे और जहाँ पे भी आपका जो अभी टेलीग्राम से चैनल से हमने जो फाइल जेसन फाइल को सेव किया था Android Bulb यहाँ पे इसमें फोल्डर में हम सेव किए थे, तो यहाँ पे सेव करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे भी आपने सेव किया था उसे सेलेक्ट करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने अभी सेव किया था, ये जो है आपको नंबरिंग में कुछ फाइल का नेम रहता है और देख सकते हैं डॉट जसन करके आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, तो ये वाला हमारा जसन फाइल है, तो इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे।
और यहाँ पे हम ऑल पे क्लिक करेंगे और ऑल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये इंपोर्ट हो जाएगा ब्लॉक्स आपका गाइस। यहाँ पे ये ब्लॉक इंपोर्ट करने के बाद बैक कर लेना है थोड़ा सा और ये देख सकते हैं कि आपको बटन वन पे क्लिक करना है। बटन वन में यहाँ पे ऑलरेडी है हम गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं ये बटन वन में। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चलिए हम पहले क्या कर लेते हैं, मोर ब्लॉक पे क्लिक करते हैं। मोर मोर ब्लॉक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक हम मोर ब्लॉक ऐड कर लेंगे। इसका नेम देंगे एज, Age Calculator. आप कुछ भी नेम दे सकते हैं गाइस यहाँ पे। Age Calculator देने के बाद यहाँ पे आपको इस पे इसके अंदर जाना है और यहाँ पे आपको नीचे में क्लिक करेंगे इस पे गाइस, तो यहाँ पे सबसे नीचे में आपका जो आपने ब्लॉक को इंपोर्ट किया था यहाँ पे देख सकते हैं Age Calculator करके लास्ट वाले में, उसमें जाना है और ये वाली आपको ब्लॉक्स को लाना है यहाँ पे और एडिट टेक्स्ट वन सेलेक्ट करना है फर्स्ट में, एडिट टेक्स्ट टू सेलेक्ट करना है सेकंड में। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में जो एडिट टेक्स्ट है वो डी ओ बी करके यहाँ पे लिखा हुआ है, तो एडिट टेक्स्ट वन में हमारा डी ओ बी था और टोटल एज वाले हमारा एडिट टेक्स्ट टू में था, इसलिए हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिए। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है गाइस, यहाँ पे बैक कर लेना है और फिर व्यू में जाना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपल से यहाँ पे बटन वन पे हमारा क्लिक होगा तो डेट जो है आपका डेट ऑफ बर्थ पिक होगा। उसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से ब्लॉक में जाएंगे, जो हमारा ब्लॉक हमने इंपोर्ट किया था ये वाला ब्लॉक को यहाँ पे ला के सेट कर देंगे और यहाँ पे हमारा जो बटन वन हमारा था वो सेलेक्ट कर देंगे गाइस। सिंपल सा मेथड है गाइस, इसे सेलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे इस तरह करने के बाद आपको रन करेंगे गाइस, तो यहाँ पे जो है आपका सक्सेसफुली जो है यहाँ पे Age Calculator एप्लीकेशन जो है क्रिएट हो जाएगा गाइस। अगर आप एक बिगनर भी हैं तो इस वीडियो को देख के आप क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे एक एरर आपको देखने को मिल रहा होगा, ये एरर ये है गाइस कि यहाँ पे ऐप कंपार्ट एंड डिजाइन वाली लाइब्रेरी को इनेबल नहीं किया गया है। तो यहाँ पे ऊपर में राइट राइट साइड में टॉप पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे और लाइब्रेरी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक आपको लाइब्रेरी देखने को मिलेगा, इसे आपको ऑन अनेबल कर लेना है गाइस। तो बैक आ जाते हैं और इसे रन करते हैं गाइस। तो यहाँ पे गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक बिगनर भी हैं तो ये वीडियो को देखने के बाद आप क्रिएट कर सकते हैं सक्सेसफुली, यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं आप Age Calculator गाइस। तो ये कैलकुलेटर को क्रिएट करके आप प्ले स्टोर पे भी पब्लिश कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा और भी डिजाइनिंग आपको करने की ज़रूरत होगा, इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि यहाँ पे अगर इस तरह से पब्लिश करेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे अट्रैक्टिव देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पे। तो आप अट्रैक्टिव बना के आप प्ले स्टोर पे भी पब्लिश कर सकते हैं और इस तरह से अर्निंग भी कर सकते हैं इसमें एडमोब का ऐड लगा के गाइस। तो ये एक बिगनर के लिए था गाइस। तो चलिए इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक और शेयर करेंगे। इस यहाँ पे देख सकते हैं एक एरर देखने को यहाँ पे मिल रहा है जो कि Age Calculator करके यहाँ पे है।
तो ये एरर जो है हमारा है यहाँ पे गाइस, इसमें है गाइस, ये देख सकते हैं स्मॉल लेटर में हम नहीं यहाँ पे करेंगे, इसे हम डिलीट कर लेते हैं गाइस एक बार। और यहाँ पे फिर से मोर ब्लॉक में जाएंगे और यहाँ पे हमें क्या करना है, Age Calculator, चलिए हम यहाँ पे इसका नेम हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं गाइस। तो इसे ऐड कर लेते हैं गाइस यहाँ पे। ये इसलिए यहाँ पे एरर आ रहा था क्योंकि ये सेम नेम से वेरिएबल कोड में है गाइस। तो यहाँ पे फिर से हम सेट करेंगे तो सेम नहीं होना चाहिए, इसीलिए आप कुछ भी दे सकते हैं लेकिन डिफरेंट। तो एडिट टेक्स्ट वन फिर से सेलेक्ट करेंगे, एडिट टेक्स्ट टू सेलेक्ट करेंगे और ये हमारा हो गया गाइस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम फिर से रन करेंगे गाइस यहाँ पे। तो जो भी एरर आता है मैं आपको यहाँ पे लाइव बताने वाला हूँ, लाइव बता रहा हूँ गाइस यहाँ पे, ताकि आपको बाद में यहाँ पे एरर देखने को ना मिले। तो चलिए यहाँ पे हम रन कर लेते हैं इसे और फिर हम आपको दिखाते हैं ये सक्सेसफुली क्रिएट हुआ है कि नहीं। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए ताकि मैं और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा इस। और मैं इतना मेहनत करता हूं आपके लिए, तो आप लाइक तो बनता है गाइस और शेयर तो बनता है गाइस, शेयर ज़रूर करें, शेयर करते रहिए ताकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियो बनाता रहूं। और मैं आपको बता दूंगा इसकी बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर का रिक्वेस्ट भी आया है, कमेंट में भी आया है, तो मैं उस पर भी धीरे धीरे करके वीडियो बनाऊंगा गाइस, बना रहा हूं और उस पर कुछ पे एक्सपेरिमेंट भी चल रहा है, तो मैं आपको बता दूंगा इस, तो आप घबराइए नहीं, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। और मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है गाइस कि आप टेलीग्राम में ही आप टेलीग्राम में ही जो ग्रुप है उसमें ही जो भी आपका प्रॉब्लम है आप वहाँ पे आप बताइए, और बाकी जो भी वहाँ पे मेंबर है वो हेल्प करेंगे गाइस, क्योंकि मैं हेल्प नहीं कर पाता हूँ। यहाँ पे मैं वीडियो बनाने की वजह से मैं जल्दी हेल्प नहीं कर पाता हूँ गाइस, तो आप मुझे क्षमा करें। मैं उसमें जब भी देखूँगा ज़रूर हेल्प करूँगा, मेरी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी कि हेल्प करने की। तो आप टेलीग्राम में ही जाके वहाँ पे जो भी है आप कीजिए डिस्कशन, ना कि आप फेसबुक वाले पेज में या आप इंस्टाग्राम वाले पेज में ये सब में जाके इंस्टाग्राम वाले प्रोफाइल मतलब वहाँ पे मैसेंजर में जाके मैसेज ना करें पर्सनली। तो मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप ये ना करें, कमेंट में ही बता सकते हैं, आप यूट्यूब के ये वीडियो के कमेंट में ही बता सकते हैं जो भी प्रॉब्लम है, मैं उस पर पूरी कोशिश करूँगा वीडियो बनाने की। तो यहाँ पे ये रन हो रहा है, रन होने के बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ गाइस कि ये कैसा है, आपको देखने को नज़र आता है। तो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा और फिर मैं आपको यहाँ पे कुछ दिखाऊंगा गाइस यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ा सा नॉइज देखने को मिल रहा होगा इस वीडियो में गाइस। तो यहाँ पे चलिए ये ओपन कर लेता हूँ, इंस्टॉल हो गया सक्सेसफुली। यहाँ पे ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो डिजाइनिंग है इसमें कुछ अच्छा नहीं है, तो आप डिजाइनिंग करेंगे तो यहाँ पे अच्छा आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा डेट ऑफ बर्थ है, चलिए हम पिक कर लेते हैं कोई सा भी डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पे चलिए उन्नीस सौ अंठानवे यहाँ पे पिक कर लेते हैं, एक एक उन्नीस सौ अंठानवे चलिए ठीक है गाइस, तो डेट जो है डेट ऑफ बर्थ आपका देख सकते हैं एक एक उन्नीस सौ अंठानवे, और यहाँ पे उन्नीस सौ अंठानवे अगर आप पिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि कितना साल आपका यहाँ पे हो गया है गाइस। तो सॉरी यहाँ पे उन्नीस सौ अट्ठासी है गाइस, यहाँ पे तो उन्नीस सौ अंठानवे पिक करेंगे हम। चलिए फिर से उन्नीस सौ अंठानवे, एक एक उन्नीस सौ अंठानवे यहाँ पे पिक करेंगे तो ये हो गया गाइस। तो देख सकते हैं twenty three year three month seven days ये हो रहा है गाइस। तो इस तरह से आप क्रिएट कर सकते हैं एज कैलकुलेटर गाइस। ये सिंपल सा एज कैलकुलेटर एप्लीकेशन है गाइस। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, thanks for watching.